अस्सलाम friends, welcome back to my YouTube channel. चलिए आइए अपना novel का पार्ट नंबर फोर्टी थ्री स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ऑफ वाइट मैक्सी नुमा लॉन्ग फ्रॉक जिसकी नेट से मजीन बाजू और गले पर golden heavy embellish and embroidered work हुआ हुआ था। ज़ेबतन की वो सही मायनों में आसमान से उतरी हुर लग रहे थे। घने रेशमी बालों का ऊंचा सा जूड़ा बनाए जिसकी कुछ लटें उसके सभी चेहरे पर बिखर रही थी। रेशम हुआ मुलायम सभी चेहरे पर पिंक लिपस्टिक से सजे हुए होंठ और मुस्कान से बोझे पलके अजब बाहर दिखा रही थी। वो सादगी व मासूमियत का पैकर दिख रही थी। इस वक्त उसे देखकर वाकई ये कहना मुश्किल था कि वह दो बच्चों की माँ है। दोनों कांधों पर ऑफ वाइट व स्किन स्टाइलिश सी शाल लपेटे जब वो सबके सामने जब वो सबके साथ सेहत सेज का कदम उठाती सीढ़ियाँ उतर रही थी तो सब एक पल को मोहब्बत रह गए। हाले नूर को गोद में लिए उसे बातें करते जहाँ ने सरसरी सी निगाह सीढ़ियों की तरफ डाली, लेकिन वो सरसरी सी निगाह गहरी बेखुद निगाह में कब बदली उसे कुछ खबर ना हुई। उसकी निगाह में एक बेखुद सी तपश लहरने लगी, जिसके बाद उसने चौंक के निगाह उठाई। निगाहों के इस जानदार तसदम पर उनका दिल गोया एक ही ताल पर संगम करते हुए धड़क उठे। इस धड़कन का शोर इतना तेज था कि उसे लगा कि पास खड़े अफराद भी न सुन लें। उसने उसकी चमकदार स्याह तेज धार बेखुद निगाहों की लपक से हारते हुए लजरते हुए पलकें झुका ली और पसीने से नम होती हुई हथेलियां मजीद भींच ली। माशाअल्लाह मेरे बच्चे तो आज चौदहवीं के चांद लग रहे। मम्मा ने उठते ही उस पर से पैसे वारते हुए मुआविया को पकड़ाई कि वो मेड को दे दे। आंटी आज माशाअल्लाह जहाँ फैमिली पर ये पैसे नहीं बहुत कुछ वार कर फेंके। आज ये मिलकर हथियारों से लेस होकर मैदान मारने जा रहे हैं। वली ने जहाँ को देते हुए इशारत से कहा। वो भी ऑफ वाइट सूट में मलबूस अपने जैकेट में कोट के कफ फोल्ड किए हुए स्याह बाल हस्बे मामूल कुछ पेशानी पर बिखेरे। वो किसी का भी दिल धड़काने का सबब बन रहा था। हाले और शावेज के ड्रेसेस भी ऑफ वाइट कलर में थे कि ये शॉपिंग मैंशन से ही होकर उनको भेजे गए थे। वीर का ड्रेस जहाँ की लुक जबकि हालांकि ऑफ वाइट ड्रेस में गोल्डन टच अलीसे के ड्रेस की लुक दे रहा था। मैदान तो मारना है ना आज, आज के चीफ गेस्ट हैं ये। जीनी ने मुस्कुराकर कहा तो वो मजीद पजल हो गए। वो अपने आप को बहुत हद तक संभाल चुकी थी, अपनी शर्म और झिझक पर भी काबू पा चुकी थी, लेकिन ऐसे मौके पर उसे फितरी शर्म और हया आन दबोचती थी। इधर आओ, बाद में घूर लेना, तुम्हारी ही है। मुआविया ने उसे यूं उसे तकते देखा तो दांत निकालते बोला तो अलीज़े की धड़कनें इंतशार का शिकार हुई, जबकि उसने खा जाने वाली नज़र से उसको देखा। अब उनका इरादा उनकी तस्वीरें लेने का था, जबकि वो यूं नर्वस होने लगी थी कि गोया पहली दफ़ा उसके साथ खड़ा होना था। मैरी ने क्यूट से प्रिंसेस वीर को उसकी गोद में थमाया, जबकि हाले जहां की गोद में थी। और अब आया काशान। शाह फैमिली का फोटोग्राफर इन सब की नज़र में कि वो तस्वीरें अच्छी लेता था। इन चारों की मुख्तलिफ पोस्ट में तस्वीरें लेते उसने हकीकतन अलीज़े को बौखला दिया। भाभी वीर को कंधे से लगाते हुए लाले को पीछे से थामे। जैनी अचानक बोली तो उसने इल्तजाइया उसे देखा, जबकि मुआविया चहक उठा। देखा मेरी बेगम मेरे साथ रहते हुए कितनी रोमांटिक हो गई है। उसकी इस कदर फजूल पर वो भी सबके सामने कि वो उसे ढंग से घूर भी ना सकी कि उसका कुछ पता ना था कि मजीद चोरा हो जाता। चलें फिलहाल इतना काफ़ी है। उसने अलीज़े को कांपते महसूस किया जब उसके हसा में बच्चों को थामे हुए थी और वो मुस्कुराते हुए बच्चों पर झुका पोस्ट दे रहा था। तब उसकी शायद सबकी मौजूदगी की बिना पर कैफ़े को देते हुए उसने इशारे से मना कर दिया और कुछ ही देर में यह काफिला फार्म हाउस की जानिब चल पड़ा।
हान, उसने उसके सीने से सर उठाते हुए उसे देखा जो आंखें मूंदे पड़ा था। हम्म उसने हनकोरा भरा तो उसने नरमी से उसके रुखसार पर हाथ फेरते हुए कहा, चेंज कर लो ना, फिर सो जाना। उसने उसका रुखसार सहलाते हुए उसे कहा कि वो अभी कुछ देर पहले ही फार्म हाउस से सीधा अपने घर आए थे और आते ही टांगे नीचे को लटकाए बगैर तकिए के चत लेटा उसे भी गिरा गया था। अच्छा उसने आंखें खोलते हुए उसका रोशन गुलाबी चेहरा देखा जो उसकी ज़िंदगी का असासा था। क्या देख रही हो? उसने उसके नज़रों पर झिनमते हुए कहा तो उसने मुस्कुराते हुए एक बाजू फोल्ड करते सर के नीचे रहते हुए मुस्कुरा कर उसको देखा और नफी में सर हिलाया। दुबेर, एक बात पूछो? उसने संजीदगी से कहा तो वो चौंका कि वो दुबेर तब भी कहती थी जब बात ज़रूरी हो। हाँ ज़रूर, उसने मुस्कुरा कर कहा। तुम, तुम्हें बुरा नहीं लगता कि लाली अभी भी तुम्हें अपने काम कहती हो और तुम यूं इधर रहते और बाकी वो उलझन से कहती बात अधूरी छोड़कर चुप कर गए। तो उसने गहरा सांस भरते हुए उसको देखा और उसकी बात और कैफियत समझ चुका था, इसलिए वह सीधा बैठता उसका चेहरा हाथों में थाम गया। तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं ऐसा फील कर सकता? यार सर को मैं सर इसलिए नहीं कहता कि वो मेरे बॉस हैं, मैंने इसलिए कहता हूँ कि मैं उनसे इंस्पायर हूँ। उन्होंने ईमान व वतन और रिश्तों की जंग में ईमान व वतन को चुनते हुए मुझे खरीद लिया था। तो तुम्हें ये कैसे लगा कि मैं बेमकसद इधर रहता? मैं सर की ऑफिस में जॉब करता हूँ हाइबरनेशन पीरियड के दौरान, और वैसे तुम्हें हमारा काम पता और मुझे सर इसका मुआवजा मेरी सलाहियत की बिना पर देते हैं। और मैंशन पर मैं पापा का बेटा बनकर रहता कि सर के पापा ने अपनी प्रॉपर्टी में से दस परसेंट मेरे नाम किया है, जिसका इल्म सबको है। उसे नरमी से उसे समझाया, लेकिन तुम अब क्यों सर कहते हो? वो उलझन का शिकार थी या शायद कम्प्लेक्स का कि वो सबके सामने भी उसे सर ही कहता था। मैं जानता हूँ मेहर कि अब हमारा रिश्ता बदल चुका है, लेकिन तुम ये भी तो जानती हो कि मैं इस शादी से पहले भी सबको रिश्तों के हिसाब से पुकारता था, मसवाए सर और भाभी मैम को। लेकिन मेहर, मैं उनको चाह कभी भाई नहीं बुला सकता, मुझसे बुलाया जाएगा ही नहीं। मुझे इस दुनिया में सर और भाभी मैम सबसे ज़्यादा मोअज़्ज़िज़ और अजीज़ हैं। तुम कभी भी इस बात को लेकर परेशान मत होना कि मैं इस फैमिली का बेटा हूँ और मुझे फ़ख्र है कि मुझे सही मायने में बेटा समझा गया है। उसकी आंखों में देखते हुए उसने हर बात क्लियर की। लेकिन क्या सब जानते कि लाली ने मर्डर? उसने झिझकते हुए बात अधूरी छोड़ी। मेहर, कुछ चीज़ों पर पर्दा रहना बहुत ज़रूरी होता कि अगर एक चीज़ से पर्दा उठे तो बहुत सी चीज़ें भी आश्कार करना पड़ती हैं। अगर ये बताया गया कि सर ने मर्डर किए हैं तो ये भी बताना पड़ेगा कि किसके और क्यों, और जो जो नाम सामने आएगा वो कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा कि नौजवान पार्टी में कोई भी नहीं जानता कि सर की मदर क्यों छोड़कर गए थे। लेकिन मीडिया, वो आज जहन की सारी गिरहें खोलना चाहती थी। मीडिया में ये बता बताया जा चुका है कि सर ने वाकई मर्डर किए, लेकिन किसके ये किए ये नहीं बताया गया, ना कभी बताया जाएगा। और यह मर्डर क्यों किए गए उसे चीफ साहब क्लियर कर चुके हैं। पापा जानते हैं कि उसे जहाँ के पापा का पूछा। जी मुआविया, पापा और दादा बेगम जानते सारी सच्चाई को, उसने संजीदगी से बताया। और कोई सवाल? उसने उसकी आंखों में झांकते हुए पूछा तो वो झिमटती हुई नफी में सर हिला गई। वो मेरे दोस्त है ना जारिया, वो कहती है कि तुम्हारा शोहर तुम्हारे भाई को सर क्यों कहता? उसके कंधे पर सर रखते मासूमियत से बोलती गोया अपने सवालों की वजाहत दे रही थी। वो अभी तक यूं ही पिंक पार्टी वेयर में मलबूस थे, तो उसे कहना था ना कि मेरा भाई मेरे शोहर को ट्यूशन देता। उसे मोहब्बत ने उसे छेड़ा तो उसने सर उठाते हुए उसे अपने पुराने स्टाइल में घुरा।
तुमने आज मेरी तारीफ भी नहीं की। मुंह बसोड़ते हुए एक और शिकायत आई तो उसकी निगाहों में हमार सा उतरने लगा और वो जो खुद पर कंट्रोल किए बैठा था सब खो गया। एक्चुअली यार मैं लफ्ज़ों से नहीं अमल से बताना चाहता था कि तुम कैसी लग रही हो, इसलिए इधर नहीं की कि तुम आकवर्ड फील करती। उसने संजीदगी व शरारत से कहते कुछ समझने का मौका दिए बगैर उसके चेहरे पर झुका उसके सांसों में अपनी सांसें उतारने लगा। उसका मकसद इस कदर शिद्दत लिए हुए था कि उसकी सांसें उलझने लगी और उसे वक्तन वाकईतन महसूस हुआ कि वो उसे आज कैसी लग रहे थे। उसने उसे यूं ही बैठते खुद में खोए हुए देखा तो उसके शर्ट का कलर जकड़ते हुए गोया पीछे होने का इशारा किया कि अब उसकी सांसें अटकने लगी थी। कुछ देर बाद वो हल्का सा सीधा हुआ, उसका सुरख चेहरा और भीगे लबों पर गहरी निगाह डाली जो कि गहरी सांसें भरते उसे घूरने की नाकाम कोशिश कर रही थी। इतनी तारीफ काफ़ी है या और करो? उसे यूं पता देखकर उसने मजीद छेड़ा तो उसका रंग सुरख कंधारी सेब की मानंद हो गया। तो तुम तुम बहुत ही बेशर्म हो। उसे चेहरे पर हाथ फेरते हुए उसे फंसू है इस लम्हे के सैर से निकलने की कोशिश करते हुए उसे डपटने वाले अंदाज में कहा। अच्छा चलो ये तो बताओ कि मैं कैसा लग रहा। उसकी बारी आवाज़ में छलकती शरारत पर उसने लब दबाते हुए मुस्कुराहट का गला घोंटा। बहुत बुरे, उसने गोया अपनी शिद्दत भरी हुई तारीफ का बदला लिया था। रियली मैड दोबेर हान? उसने भौहें झुकाते उसका रूह बदलते हुए बेयकीनी से पूछा तो उसकी मुस्कुराहट बेकाबू होने लगी, लेकिन उसने मुंह बनाते सर असबाब में हिलाया। तो मतलब तुम्हें मुझ में कुछ भी अच्छा नहीं लगता? उसने सदमे और गैर यकीनी से पूछा तो उसे मुस्कुराते हुए उसका हाथ उसका चेहरा हाथों में थामते हुए मुस्कुराती हुई आवाज़ में कहा, लगता है ना अच्छा, मुझे ये आंखें अच्छी लगती है जो मुझे देखती हैं तो मुझे लगता है कि मैं खूबसूरत हूँ। मुझे ये खूबसूरत होंठ अच्छे लगते हैं कि जब ये बोलते हैं तो मुस्कुराते हैं तो मुझे लगता है कि ये दुनिया खूबसूरत है। मुझे ये चेहरा अच्छा लगता है जिसे रोज़ देखते हैं मुझे लगता है कि मैं खुशकिस्मत हूँ। उसके नकूश को छूती वो अछूते अल्फाज में बोलते जा रहे थे। मुझे ये दिल अच्छा लगता जो मेरे लिए धड़कते मुझे एहसास दिलाता कि मैं खास हूँ। उसने कुशादा कसरती सीने पर लब रखते हुए मदहोशी से कहा। और वो जो साकसा उसके अमृत सदा अल्फाजों को जज्ब करता जा रहा था, मुझे पूरा दुबेर हान प्यारा लगता जो मेहर दुबेर हान को उस पहाड़ में इस फहर में मुब्तला करता कि वो किसी के लिए बहुत ही खास है, किसी ने उसे अपनी दुआओं में मंगा है। धीरे से कहती हुई उसके माथे पर नरमी से लब रखती खुद को उसके सीने में छुपाती अपनी बेकाबू धड़कनों को संभालने लगे। Thank you मेरी जान, इस खूबसूरत एहसास के लिए। उसने खुद में बीतते से जज्बात से चूर पुरशिद्दत आवाज़ में कहा। न जाने वो कब तक यूं ही अपने हसार में मुक़य्यद किए महसूस करता रहा। जब वो होले से कसमसाती हुई बोली, हाँ घर में कितनी खामोशी है ना, अकेला अकेला। उसने उसकी कैफियत से निकलने को उस पुरफसूम माहौल की खामोशी को महसूस करते हुए कहा कि इसकी निगाहों से छलकते हुए मुंह और तकाजे उसे बौखला रहे थे। हाँ खामोशी तो है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि कुछ ऐसा हो जाए कि जैसा मेरी मामा की मौजूदगी में पुररौनक माहौल था। उसने उसे घेरे में लिए कहा तो उसने देखने की कोशिश करते बेसाख्ता पूछा, क्या? मैं चाहता हूँ कि वैसा माहौल हो जब मामा पापा के साथ हम तीनों बहन भाई खेलते थे। जब मैं चलने लगता था तो मेरे गिरने के डर से मुझे जब मामा थामती थी तो मैं चाहता कि वो ममता भरा हुआ रूप में आप में देखो। उसके सुलगते हुए संजीदा लहजे में पनपते हुए जज्बे और ख्वाहिश ने उसके लबों पर फितरी शर्म व हया का ताला लगा दिया।
तो फिर क्या ख्याल है, करे इस अकेलेपन का हर तलाश? उसने झिझकते हुए उसकी आंखों में झांकते हुए ज़ोमैनी अंदाज में कहा तो उसका दिल सीने में हचकोले खाने लगा और रंगत दहकने लगी। मुझे चेंज सोने लगी, वो बेरबत सी बोलते हुए उसके हसान को निकलने को थी जब वो नरमी से उसे थामता हुआ खुद पर झुका चुका था। हम्म, अभी नहीं चेंज करना कि मैंने अभी तफसील से बताना कि आज तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। भारी हमार आलूदा लहजे में कहता उसकी धड़कनें बखेर गया। नहीं हाँ मैंने नहीं सुना, छोड़ो, मैं मैं तुम्हारा सर। उसकी बात पर उसके हुसान हता हुए और वो उल्टा सीधा बोलती मज़ाहमत पर उतरती अपनी पुरानी धमकी पर आई, लेकिन उसकी पुरजोर शिद्दत भरी गिरफ्त में उसकी बेजोर सी मज़ाहमत और अल्फाज दम तोड़ गए। वादा खिलाफी वालों को मैं सख्त तरीन सजा देता, you know, सर्दाबाद में कहता उसके चौदह तबक रोशन कर गया। उसने पल को होनक सदा होकर ड्राइव करते हुए उसका चेहरा देखा। ऑफ वाइट कोट उतार कर लापरवाही से पिछली सीट पर फेंका गया था, जबकि शर्ट के कफ कोहनियों तक फोल्ड किए हुए बिखरे बालों और बीचे होंठों के साथ दिल में उतरता हुआ महसूस हुआ। मैंने कौन सी वादा खिलाफी की? कसमसाते वीर को जलाते हुए उसने बामुश्किल खुद को इस पर आमादा किया तो उसने गहरी तीखी नजर से उसको देखा, गोया पूछ रहा हो क्या वाकई आपको कुछ नहीं पता? लेकिन सबके सामने आकवर्ड लगता ना। उसकी नज़रों पर जसपस होती हुई वो नज़रें चुराती हुई बोली, सबके सामने आकवर्ड लगता, लेकिन अकेले तो नहीं। उसने उसकी बात पकड़ते हुए संजीदगी से कहा तो वह गड़बड़ाए। हाँ नहीं, मेरा मतलब आप क्यों तंग कर रही हैं मुझे? वह शर्म व झंझलाहट से बोलती हुई ज़ोर ज़ोर से वीर को झंझलाने लगे। इतनी ज़ोर से तंग करना मुझे पसंद नहीं है, इतनी दूर से तंग करना मुझे पसंद नहीं है और मेरे बेटे पर मेरा गुस्सा मत निकालें। उसने संजीदगी व ज़ोमैनियत से कहा तो उसका चेहरा शर्म और हिजाब से तप उठा। आपका बेटा है तो पकड़े फिर उसे। खुद ही उसे नाराज़गी जताते हुए मकसद उसे मुझसे हटाना था। आप मेरी हैं तो ये मेरा बेटा मेरा है। उसने ये संजीदगी से उसे तंज़ का जवाब दिया। उसकी बात पर वह शर्मिंदा होते सर झुका गई। तो जो अपना हुआ उसे सज़ा तो नहीं देते ना? उसे मासूमियत से कहते हुए गोया उसका मूड ठीक करने की कोशिश की। उसकी ऐसी कोशिश पर उसने गहरी लोदती नज़रों से उसे देखा तो वो बाहर देखने लगी। तो जो अपना होता वो ऐसे काम क्यों करता? उसने जवाबी कार्रवाई की तो वो लाजवाब हुई। उससे पहले कि वो दोनों में से कोई बोलता, वीर ने रोना शुरू कर दिया तो वो बौखला उठी। इस ड्रेस में वो गाड़ी में बैठी उसे फीड नहीं करवा सकती थी और उसका फीडर हाले के चीतों के साथ जीने के पास रह गया था। हैदर, अब क्या करूँ? उसने रुहासे से पूछा कि उसका रोना और तेज हो चुका था। चुप मेरा बेटा, बस करें, शाबाश, प्लीज़। उसने गोद में हिलाते हुए झुलाते हुए वो उसे चुप करवाने की नाकाम कोशिश में थी। इधर दे। गाड़ी के रुकते ही उसने जब हैरत से उसे देखा तो उसने इशारे से उसे वीर को थमाने को कहा तो उसने खामोशी से उसे थमा दिया। उसकी हरकत देखने लगी जो आप जलाते हुए उसे चुप करवा रहा था, जबकि दिल में परेशान भी थी क्योंकि दिल में न जाने क्या आया कि गार्ड्स वगैरह को भेज कर खुद ही गाड़ी ड्राइव करते घर जा रहा था और अब रात गहरी हो रही थी। हम्म, गंदे गंदे काम मेरा प्रिंसेस तो नहीं करता ना, मम्मा को तंग नहीं करते। उसे प्यार करते हुए नरमी से चुप करवा रहा था और हैरत की बात थी कि वीर उसके पास जाकर चुप हो चुका था, जबकि वो मुस्कुराती नजर से उस पुरसुकून फ़रहत अमेज़ नज़रों को मंजिल को नज़रों के रास्ते में रूह में उतारने लगी। आपकी मम्मा को तंग करने का परमिट सिर्फ मुझे है। उसकी नज़रें खुद पर महसूस करके उसने संजीदगी से जो मैंने अल्फाज किए तो वह गड़बड़ाती हुई रूह बदल गई।
इतना हंस क्यों रहे हैं? उसे मुस्कुराते हुए मुआविया को देखते हुए चिढ़ कर कहा, बेगम, यह तो इंतहाई गलत बात है कि गलत बात है ना? उसने लब दबाते हुए उसके खुशनुमा सरापे में मुस्कुराती हुई गहरी निगाह डाली। आप बस चुप ही रहे। उसे उसकी मुस्कुराती निगाहों लबों से जलाते हुए कहा तो उसका बेसाता कहकहा छूट गया। वैसे यार, मुझे अपने बच्चों पर तरस आ रहा है। उसे फिर से छेड़ा तो उसने हफ्की से उसे देखा, लेकिन तादेर देख ना सकी कि उसकी निगाहों के दिल फरेब इशारे उसका हफे चेहरे पर शर्म हया के रंग बखेर गए। हुआ कुछ यूँ था कि वो लीजे से हाले को लेकर आई थी और वो उसे चुप करवाने ले गई और अगर ज़्यादा रोई तो फीडर दे देगी, लेकिन उसने रोना मचा दिया कि ना वो किसी फीडर से चुप हुई थी, ना किसी के बुलाने से। उसके इस तरह रोने पर वो भी धारे मामा को रो पड़े। वो तब से अब तक मुआविया की बातों का निशाना बनी हुई थी। बात मत करे आप मुझसे। उसे कुछ वो समझ आया तो उसे हफ्की से जिताते हुए चेंज करने को रूह ड्रेसिंग रूम की तरफ किया, जबकि कदम उसकी अफवाह पर रुके। किधर जा रही हैं बेगम? अभी तो मैंने देखा भी नहीं। उसकी बात पर उसका दिल एक पल को ज़ोर से धड़क उठा। आपको ज़रूरत क्या देखने की? कौन सा भी देखना या पहली दफ़ा देखना? उसे शिकवा करते हुए कदम बढ़ाया तो उसे नज़र बढ़कर सर तापा अंगूरी और मेहरून कढ़ाई और नेट से मजीन स्टाइलिश सूट में मलबूस सीने की पुष्प पर निगाह डाली, जहाँ उसके घने बाल बखेरे पड़े थे। उसका दुपट्टा बेपरवाही से उसके बाएं कंधे से लटक रहा था। दरअसल मेरी दूर की नज़र बहुत कमज़ोर है, इसलिए ज़रा पास आकर ध्यान से देखूँ, पहले कुछ ठीक से नज़र नहीं आया। उसने लब दबाते हुए इशारा से कहा तो उसके लहजे की ज़ुमैनियत ने जिस्म का सारा हुन गोया सिमर का चेहरे पर लाज छोड़ा हो। मेरे साथ ये फजूल बातें मत करें। उसकी बातों से वो अभी भी हफा थी, इसलिए खुद पर काबू पाते हुए पलट कर तनबिया करते हुए गोया हुई। ओके। उसने फ़ौरन से रजामंदी दी तो वो काफ़ी हैरान हुई। मैं फजूल बातें नहीं, फजूल हरकतें कर लेता, राइट? उसने आंखें दबाते हुए कहा तो उसका दिल कानों में धड़कने लगा, जबकि सांसें इंतशा का शिकार होने लगे। शर्म तो नहीं आती? वह झंझलाते हुए असाब के साथ रुख बदलते हुए बोली तो उसने वहीं पर चत लेटे हुए टांगे लटकाते हुए उसे देते हुए मुस्कुराहट दबाई। उसका ये हफा हफा सा पुरहिजाब सा रूप उसे मजीद शरारत पर आमादा कर रहा था। शर्म कैसी बीवी हो यार मेरी बेगम, और शर्म करता ना तो मेरे बच्चे ऊपर बैठे मुझे कोस रहे होते। उसने चमकती आंखों से अब की उसकी फिक्र को देते हुए कहा तो वो घबराती हुई दुपट्टा फैलाती हुई बेबसी से बोली, अगर आपने ऐसी बातें बंद ना की तो मैं रो दूंगी। उसे धमकी देने वाले अंदाज में कहा, आप जानती हैं ना कि मुझे कितनी प्यास लगती है। उसे पुरतपश निगाह से उसे देखते हुए मैंने जिससे कहा तो उसे लगा कि वो कहीं शर्म से डूब मरे, जबकि बदन सुनसुना उठ रहा था। मैं जोर से चिल्लाकर लाले को बताऊंगी कि आप तंग करते हैं। उसने उसे की धमकी देने की कोशिश की जिसका कुछ असर हो सकता था, लेकिन वो डिपन से मुस्कुराता रहा। ये क्यों बताओगी कि मुझे कितनी प्यास लगती? उसने उसकी आंखें नचाते हुए मसनूई हैरत से पूछा तो उसकी आंखों से लपकती शरार को देखते हुए उसकी आंखें नम होने लगी। ए बेगम, क्या हुआ? रोना प्लीज़ मत। वो उसकी नम आंखें देते हुआ तरफ कर सीधा हुआ और उसे करीब गया। क्या हुआ जीनी? उसने उसे कानों से थामते हुए पूछा कि वो जानता था कि उसकी बातों पर परेशान नहीं हो सकती, वजह कुछ और थी, लेकिन जो भी वजह थी, लेकिन उसकी आंखों में आंसू नहीं दे सकता था।
ज़ैनब, क्या हुआ आपके? उसने उसकी आंखों में जानते हुए संजीदगी से कहा तो उसका दिल धक से रह गया कि ये उसका डेवल रूप था जो ऐसे मुखातब कर रहा था। वो अभी भी अगर वो ना बोली तो मैंशन में सबके साथ ही आ जानी थी। वो वो मैं, बच्चे बहुत रोते, चुप भी नहीं होते तो मैं कैसे? वो बात अधूरी छोड़ती उसके सीने पर सर रखती सिसकने लगी तो वो ठंडी सांस भरकर रह गया और फिर घुड़ कर उसके अपने सीने में छुपे हुए सर को घुड़ा। कसम से दिल कर रहा है कि दो जोड़ के लगाऊं, जान निकाल दी थी मेरी। वो घूरते हुए दांत पीसते हुए बोला तो उसने झटके से सर उठाया। आप बजाय मेरा मसला हल करने के मुझे मारेंगे? उसे सर उठाते हुए हफ्के से कहा तो उसकी भीगी नज़रों में डूबने से लगा और फिर उभरने की नाकाम कोशिश करता वो बेकाबू होते उसके नैन भीगे नैन कटोरों पर लब रख गया। कुछ भी हो मैं तो इल्ज़ाम तुम्हें ही दूंगा, तुम मासूम हो, मगर ये तुम्हारी आंखें। उसकी हरकत पर उसका एक पल को साकत हुआ दिल उसके लफ्ज़ों पर हिचकोले खाने लगा। मेरी जान, हम किस लिए हैं? आप हुक्म आप हुक्म करना, हम बाकी हर तरह की नौकरी छोड़कर आपकी खिदमत में, बल्कि बच्चों की खिदमत में हम वक्त पेश पेश रहेंगे। वो उसकी सुर्ख पड़ती हुई रंगत आंखों में झलकते हुए शर्म हया के रंगों के साथ उतरने वाले हफ्की के रंग देते हुए सीने पर हाथ रखती लोफराना स्टाइल में गोया हुआ तो ना चाहते हुए भी उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। आप संभाल लेंगे नहीं, वो तंग करेंगे। उस उसके हसास से निकलने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा तो उसने गिरफ्त मजबूत करते हुए उसकी कोशिश नाकाम बनाते हुए उसकी छोटी सी नाक से अपनी नाक मिस करते हुए कहा, ना तंग नहीं करूँगा, ये काम मैं सिर्फ अपनी बेगम के साथ करता। उसे देखते हुए शरारती मुस्कुराहट से कहता हुआ उसे बौखला गया। हटे पड़े, मुझे चेंज करने दे, अब मैं थक गई हूँ। वो मसनूई थकावट चेहरे पर तारी करते हुए बोली, अभी से थक गए जानम, अभी तो जी भर कर देखना और फिर तुम्हारी बेबी के हिस्से का सॉन्ग तुम्हारे लिए गाना कि आज तुमने रो कर मुझे इमोशनल तो नहीं, हाँ रोमांटिक ज़रूर कर दिया है। उसे कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर वो अपने बहुत ही करीब करते शरारत से बोलते हुए उसके कान की लो चूमता हुआ शरारत से बोला, मकसद सिर्फ माहौल को बदलना था। आप गाना गाएंगे? उसके बाप पर वो इतनी हैरान हुई कि उसकी शरारत पर, कि उसकी हरकत पर शर्माना भी भूल गए कि वो इंतहा का रोमांटिक होने के बावजूद कभी भी शायरी या सॉन्ग से शगुफ ना रखता था, लेकिन अभी कुछ देर पहले का उसका शेर कहना और अभी गाना, वो हैरान ना होती तो क्या करती। हाँ क्यों, मैं नहीं गा सकता? उससे आंखें निकालते हुए कहा, नहीं मेरा मतलब कि वाकई आज मुआविया हसन शाह आज ज़ैनब मुआविया शाह के लिए गाना गाएंगे। उसे मुस्कुराते हुए उसके सीने पर दोनों बाजू जमाते हुए अदा और नाज से पूछा, मेरी जान अगर आपके यही तेवर और अदाएं रही ना तो गाना तो क्या मैं तो नसर भी ना सुना सकूं, इसलिए अभी इन अदाओं को काबू में रखो, ये ना हो कि इन अदाओं से मैं बेकाबू होता हुआ तुम्हें इस अंदाज से काबू करूं कि फिर तुम पूरी रात बेकाबू। उसके देखते हुए नान स्टॉप शुरू हो गया था तो वो शर्म से हल्कान होती उसके लबों पर हाथ जमा गए। खुदा के लिए ना करे, वो रूहान सी हो चुकी थी। Not fair यार, ना तो खुद इजहार करती हो, ना मोहब्बत के मुजाहरे करती हो, ना करने देती हो। उसे रूठेपन से अज़ली शिकवा दोहराया तो वो गहरी सांस भर कर रह गए। आप नहीं सुधर सकते। उसने सर झटकते हुए उसका शिकवा हमेशा की तरह उड़ाना चाहा। मोहतरमा थोड़ा सा आप भी बिगड़ जाएं तो भला हो जाएगा हमारा। दिन रात रोमांस के तरीके बताता हूँ, मजाल है जो कभी अमल करके दिखाया हो। वह हाथ से कायलो माइल अंदाज में गोया हुआ तो वह हया अमेज़ सीफत से सुर पड़ गए।
आप ही काफ़ी हैं इस काम को। उसने धीमे से कहा कि यह मौजू ऐसा था कि जहाँ उसकी बोलती बंद हो जाती थी कि वो इजहार के अमली और फैली मामले में बहुत ही जज्बाती और बेबाक था, जबकि वो कुछ कहना तो दूर की बात उसकी शिद्दतें बर्दाश्त भी ना कर पाती थी। नहीं नहीं ना, मेरा दिल करता है कि तुम भी मुझसे प्यार करो, उसे जानबूझकर टटते हुए कहा। चूमना ही अगर मकसूद था तो हम नज़्ज़ से चूम लिया करते हैं, लगाकर होंठ किसी के दामन को दगादार नहीं करते। उसे धीमे से कहते हुए जान छुड़ानी चाहिए, लेकिन उसने गोया नाक से मक्खी उड़ाई। हम मोहब्बतों में ऐसी पाबंदियों के काहिल नहीं है। उसने अपने महसूस खेलते हुए अंदाज में कहा तो वो गहरी सांस भरती हुई बोली, जी इतना तो जान और समझ चुकी हूँ आपको। शुक्र है समझ चुकी हो, वरना लोगों ने कहना था कि हर साल बच्चों की आमद बगैर किसी समझ के ही हो रही है, जबकि मैं चाहता कि लोग समझे कि हम द मोस्ट रोमांटिक कपल है। उसे पुरतपिश लहजे में कहते हुए शरारत से आंख दबाई। तब प्लीज़ मुआविया। उसकी पलकें झुक गई जबकि चेहरा शर्म से दहक उठा। हाँ ये असर होता बेगम मेरी मोहब्बत पर तकरीर का, बातों पर ही टोक रही हो, अभी अमल तो बाकी है। उसकी काले बोन पर उंगली फिरते हुए सुनसुनी फैलाई तो उसकी रीढ़ की हड्डी तक सुनसुना उठी। उसे पहले कि वो कोई रद्द अमल देती, वो उसे बाजू में उठाते हुए बेड की तरफ ले गया। नो नो, अभी आपने सॉन्ग सुनाना था। वो घबराहट में चलाई, लेकिन वो पनसता हुआ उसे अनसुनी करता हुआ उसे नरमी से बेड पर लटा गया। तुम्हारी गलती है यार, मैंने कब कहा था कि इतना इमोशनल कर दो, मुझे और सुझाई ना दे। उसने हंसते हुए सारा इल्ज़ाम उस पर धरा तो उसे सारा मामला समझते हुए उसे घूरना चाहा, लेकिन उसकी निगाहों की पुरजोश चमक ने उसे दोबारा से झुकने पर मजबूर कर दिया। आप? उसने कुछ कहना चाहा जब उसके मुलायम रेड लिपस्टिक से सजे होंठों पर उंगली से चलता उसे टोक गया। हुस्न हर बार शरारत में पहल करता है, बात बढ़ जाती है तो इश्क के सर जाती है। पुरफसू माहौल बारी लहजे में कहता उसे मोदे इल्ज़ाम ठहराता उसकी ठहरी हुई धड़कनों को पागल सा कर गया। माँ उसे खुद पर हावी होते देखकर उसका दिल उछल कर हलक में आ सिमटा। अभी तो कोई भी माफ़ी नहीं, बहुत दिनों से बच रही है, लेकिन अभी अपनी अदाओं से तुमने मुझे पागल कर दिया। किसने कहा था इस कदर सजो संवारो? उसके लबों पर लगी लिपस्टिक को वो अंगूठे से फैलाता हुआ उसके होंठ तक आ गया। वो इस कदर बुखला चुकी थी कि यह तक ना कह सकी कि सारी तैयारी उसने पास खड़ी होकर करवाई थी। और फिर उसे कुछ भी कहने सुनने का मौका दिए बगैर उसके जज्बात के शोरीदा समंदर में भगोने लगा, जबकि उसकी इस समंदर में डूबती हुई उसकी शिद्दतें सहती हुई बिखरते चली गई। दोनों की एक ताल में धड़कती हुई सांसों और महक से सजा हुआ कमरे का पुरफुसून माहौल उसके जज्बात में और शिद्दतें उबार रहा था, जिन्हें सहती वो कभी बिखर जाती और कभी इस कदर मोहब्बत पर मान और फ़ख्र में डूबती जाती।